अरे बेटा, ये जो वीडियो है ना, ये सिर्फ आपके एंटरटेनमेंट के लिए है, कृपया इसे सीरियसली ना ले। हम जानते हैं कि बहुत लोग हमारे वीडियोस को सीरियसली लेते हैं, तो ये जो डिस्क्लेमर है ना, ये सिर्फ उनके लिए है।
Your silly mistakes को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तुरंत देख पाए। हेलो दोस्तों, your silly mistakes में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे Silly Mistakes Dhoom मूवी में। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये वाला सीन देखिए। यहाँ पे ये बंदा अपने लैपटॉप को बंद करता है और बंद करते ही मतलब लैपटॉप का डिस्प्ले बंद हो जाता है। ना उसने शटडाउन किया, ना उसने कमांड दिया, पता नहीं ये कैसे हुआ। इस वाले सीन में देखिए यहाँ पे 60 सेकंड्स लिखा है, लेकिन जैसे ही फ्रेम आगे जाता है तो अचानक से वो 58 सेकंड हो जाता है। मतलब इस पर्टिकुलर सीन में इनके 2 सेकंड तो ऐसे ही चले गए। अभी देखिए दोस्तों, इस वाले सीन में आप देख सकते हो कि पीछे यहाँ पे दो लड़के खड़े हैं साइकिल के साथ, लेकिन जैसे ही ये सीन आगे कंटिन्यू होता है तो वो जो लड़के वहाँ पे खड़े थे अभी यहाँ से गायब हो जाते हैं। अब पता नहीं है कैसे हुआ, लेकिन हो तो गया है। चलिए आगे देखते हैं। अभी देखिए दोस्तों, इस वाले सीन में आप देख सकते हो कि इस रास्ते के ऊपर कोई भी मिट्टी गिरा हुआ नहीं है, लेकिन जैसे ही कैमरा एंगल चेंज होता है तो अचानक से यहाँ पे मिट्टी आ जाता है रास्ते के ऊपर। और आप पीछे देख सकते हो कि बैकग्राउंड में बहुत सारे लोग खड़े हैं जो शूटिंग देख रहे हैं। ठीक है, इसे आप याद रखिए, हम आपको बाद में इसके बारे में बताएंगे। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे इनका डिस्टेंस देखिए यहाँ पे, और कैमरा एंगल में यहाँ पे डिस्टेंस देखिए कितना कम ज़्यादा है। एक ही सीन है, अलग अलग एंगल दिखा रहे हो वो, लेकिन फिर भी पता नहीं है कैसे हुआ, लेकिन हो तो गया है। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे अचानक से ये मिट्टी आ जाती है, जो हमने पहले देखा था वो मिट्टी यहाँ पे थी नहीं, लेकिन इस वाले सीन में आ जाती है। और देखिए दोस्तों, पीछे जो वो लोग शूटिंग देख रहे थे वो अचानक से यहाँ पे गायब हो जाते हैं। ये रहा वो वाला सीन जो हमने आपको पहले बताया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं और क्या क्या है। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे अली जब फिनिश लाइन के ऊपर आ जाते हैं तो अब तक इस पर्टिकुलर सीन में वो बाइक के ऊपर बैठे हैं, लेकिन इसके बाद वो दिखाते हैं कि वो बाइक के ऊपर खड़े हो जाते हैं। ठीक है, और इतना ट्रैवल करके आ रहे हैं, ट्रैवल करके भी कहाँ आ रहे हैं देखिए, ये अली खड़े हैं बाइक के ऊपर और यहाँ पे है नीचे फिनिश लाइन। देखिए अली तो यहाँ पे खड़ा है और वो लड़की खड़ी है यहाँ पे। तो अली जो फिनिश लाइन क्रॉस किया था अली ने, तो वो यहाँ पे कैसे आ गए इतना दूर, कहाँ पे गए वो? चलिए कोई बात नहीं, हो जाता है। अभी देखिए दोस्तों, इस वाले सीन में आप देख सकते हो कि जय ने चश्मा पहना हुआ है। ठीक है, लेकिन जैसे ही कैमरा एंगल चेंज होगा तो देखिए क्या होगा, वो जो चश्मा था यहाँ से गायब हो जाता है।
जैसे ये सीन आगे कंटिन्यू होता है तो वापस से आप देख सकते हो कि जय के आंखों के ऊपर से वापस चश्मा आ जाता है और वापस कैमरा एंगल चेंज होने पे चश्मा गायब हो जाता है। चलिए अभी देखिए दोस्तों, इस वाले सीन में आप देख सकते हो कि ये लोग जब यहाँ पे टकराने वाले रहते हैं तो यहाँ पे देखिए दो बंदा कांच लेके आ रहा है, ठीक है, लेकिन अली के एंगल से वो दो बंदे हमें यहाँ पे नहीं दिखते हैं, ठीक है, लेकिन कैमरा एंगल जैसे चेंज होता है तो वो बंदे आ जाते हैं ऑब्वियसली। ये देखिए वो आ गए, तो पिछले वाले सीन में वो हमें दिखे ही नहीं। और देखिए दोस्तों यहाँ पे ये जब बाइक इस कांच से टकराएगी, ठीक है, ये टकरा गई, लेकिन बाइक का कुछ भी डैमेज नहीं हुआ, ना स्क्रैच हुआ, ना क्रैक हुआ, ना बाइक के कांच टूटे, मतलब क्या है। चलिए अभी देखिए दोस्तों, इस वाले सीन में ये बाइक अली ऊपर उठाता है तो लेकिन जय पहले उठ जाता है, लेकिन उठना चाहिए एक्चुअली दोनों को एक साथ, क्योंकि बाइक पूरी जंप कर रही है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये पूरा पता चल रहा है कि ये डमी है, ये Abhishek Bachchan नहीं है। और पीछे दूर में आप बैकग्राउंड में देख सकते हो ये वही आदमी है जो इनका पीछा कर रहा था पहले, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अभी देखिए दोस्तों, ये लोग दिखाते हैं कि ये लोग इस बाइक के ऊपर बैठ के जा रहे हैं, लेकिन आप देख सकते हो आसपास जो गाड़ियां गुजर रही है उनका लेवल कितना नीचे है, ठीक है, मतलब ये लोग ऑब्वियसली कोई ट्रेलर के ऊपर ही शूटिंग कर रहे होंगे। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो इस वाले सीन में आपको कोई भी ब्रिज का स्ट्रक्चर नहीं दिख रहा है, लेकिन जैसे ये सीन आगे जाता है तो अचानक से यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये ब्रिज का स्ट्रक्चर एकदम क्लियर विजिबल है। चलिए आगे देखते हैं। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे John Abraham गियर चेंज करने वाले होते हैं इस वाले फ्रेम में। अभी देखिए धीरे से मैं आपको दिखाऊंगा, ये उन्होंने गियर चेंज किया, लेकिन दोस्तों जब उन्होंने गियर चेंज किया तो चेन तो वहां पे हिला ही नहीं, ठीक है। अभी देखिए दोस्तों, वापस से यहाँ पे देख सकते हो कि इस जिप्सी का लेवल इस बाइक से कितना नीचे है, मतलब ऑब्वियसली ये बाइक वाला सीन भी ट्रेलर के ऊपर ही शूट किया गया रहेगा। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस वाले सीन में क्या होगा। अभी मैंने आज तक किसी को भी ऐसा कोई बुलक कार्ड या बैलगाड़ी जो बोलते हैं, कोई ऐसा रेलवे लाइन के बाजू में रख के गया होगा देखा रहेगा। दोस्तों इस वाले सीन में आप देख सकते हो कि पीछे कोई भी गाड़ियां नहीं है, कोई भी बस नहीं है, ठीक है। लेकिन जैसे ये सीन आगे कंटिन्यू होता है तो देखिए क्या होगा। पीछे देखिए अभी वहां पे कोई नहीं है, ये जो बुलक कार्ट है इसके बाजू में देखिए कोई भी बाइक नहीं है। लेकिन जैसे ये सीन आगे कंटिन्यू होता है तो अचानक से देखिए पीछे एक बस आ जाता है, बहुत सारे लोग खड़े हैं, और ये जो बुलक कार्ट था, मतलब यहाँ पे जो रखा है, इसके बाजू में देखिए एक बाइक भी खड़ी है। अब ये पहले तो नहीं था, पता नहीं अभी कहाँ से आया। अभी देखिए दोस्तों, यही सीन में आप देख सकते हो कि पीछे कोई नहीं है अचानक से। पहले दिखाया था कि बस है, पर यहाँ पे कोई नहीं है। चलिए आगे देखते हैं।
अभी देखिए दोस्तों, ये लोग दिखाते कि ये लोग जंप करने वाले हैं, लेकिन गाड़ी तो बॉस यहाँ पे स्टैंड पे ही है, मेन स्टैंड पे। देखिए स्प्रिंग भी दिख रहा है। ओके, अभी देखिए यहाँ पे ये बंदा यहाँ पे गिर जाता है, ठीक है। John Abraham इतने नजदीक आ जाते हैं पर उन्होंने बाइक को रोका नहीं, लेकिन फिर भी ये बंदा अगले सीन में दिखाते हैं कि बाइक के ऊपर बैठ गया। मतलब इन्होंने कब बाइक रोका और कब ये बंदा बैठा, ये भी उन्होंने हमको आज तक बताया नहीं। अभी देखिए दोस्तों, इस वाले सीन में आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक ही तरफ पेट्रोल या केरोसिन, क्या कहे इसे, डीजल, कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे गिरा है, लेकिन आग लगता है दोनों तरफ। देखिए आप, आग लग गया दोनों तरफ, लेकिन उसे गिराया था, उस ड्रम को गिराया था सिर्फ एक तरफ। चलिए शायद स्क्रिप्ट में होगा। ओके, अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, इस वाले सीन में आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक सिक्योरिटी गार्ड खड़ा है, लेकिन जैसे ही ये सीन आगे जाता है तो वो गार्ड यहाँ से गायब हो जाता है। यही नहीं, जब ये सीन और आगे जाएगा तो वो गार्ड वहां पे वापस आ जाता है। अब ये कैसे हुआ पता नहीं चला हमें। चलिए कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। अभी देखिए दोस्तों, ये वाला सीन, मैंने आज तक कभी भी ऐसा कोई रैंप नहीं देखा है कि कहाँ पे कुछ पानी के आसपास बनाया है। ये ऑब्वियसली शूटिंग के लिए रैंप बनाया ताकि ये लोग इस बोट को यहाँ पे ले आए। अभी देखिए दोस्तों, इस वाले सीन में आप देख सकते हो इस ट्रेलर का दरवाजा पीछे के तरफ से बंद है, पूरा पैक है। लेकिन इस वाले सीन में आप देख सकते हो कि वो ट्रेलर का दरवाजा थोड़ा सा खुल गया है। अब ये कैसे हुआ पता नहीं। ओके, Abhishek Bachchan जी के पीछे जंप करते हैं ट्रेलर पर, लेकिन यहाँ पे John Abraham ऊपर देख रहे हैं कि मतलब शायद उनको आवाज आया होगा। चलिए अभी देखिए दोस्तों, वो ट्रेलर तो पहले थोड़ा सा खुला था दरवाजा, लेकिन अभी यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा दरवाजा ही या फ्लैप पूरा खुला है। देखिए पहले कुछ ऐसा था और अभी वो टोटली मतलब खुल जाता है। ओके, अभी देखिए दोस्तों, इस वाले सीन में Abhishek Bachchan का पैर लगा भी नहीं John Abraham को, लेकिन उन्होंने बंदूक पहले ही छोड़ दिया। यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप पीछे देख सकते हो, पीछे आपको दो बोर्ड दिख रहे होंगे, ठीक है, एक येलो कलर का और एक रेड कलर का, और यहाँ पे कुछ बोर्ड वगैरह है। ये तो वहां पे था, ठीक है, लेकिन इस वाले सीन में वो वापस हमें दिखता है। लेकिन पिछले वाले सीन में उन्होंने हमें दिखाया था कि ये दूसरे तरफ जा रहे हैं और ये ट्रक तो अभी इसी तरफ जा रही है, और इस सीन में उन्होंने बताया कि ये ऑपोजिट साइड में जा रहा है। पता नहीं, बहुत कंफ्यूजन है यहाँ पे। अभी देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको एक इलेक्ट्रिक पोल दिख रहा होगा जिसके ऊपर से कुछ वायर वगैरह जा रही है, लेकिन जैसे ये सीन आगे जाता है तो अचानक से वो वायर वाला पोल गायब हो जाता है यहाँ पे। हाँ, दूर में एक है, एक हाई इंटेंशन का टावर है, लेकिन यहाँ पे कोई भी पोल नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ लोग हैं जो शूटिंग देख रहे हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ये सीन आगे कंटिन्यू होता है तो देखिए क्या होगा, पीछे के वो लोग गायब हो जाते हैं।
अभी देखिए दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे कि आप पीछे इस बोर्ड को देख सकते हो, ठीक है। इस बोर्ड के बारे में हमने आपको पहले बताया था और वो हमें कुछ दिखा था यहाँ पे। अब पता नहीं इस वाले सीन में वो कैसे दिख रहा है। अभी देखिए दोस्तों, ये लोग जब इस ट्रेलर के ऊपर जा रहे हैं तो पीछे बहुत सारी गाड़ियां आ रही है, लेकिन जैसे ये सीन आगे कंटिन्यू होता है तो पीछे जो गाड़ियां इनके पीछे आ रही थी वो यहाँ से गायब हो जाता है। अभी देखिए दोस्तों, और एक चीज, आप वापस से इस बोर्ड को, इस बैनर को आप यहाँ पे देख सकते हो। ये हमने देखा था पहले कुछ यहाँ पे, उसके पहले देखा था कुछ यहाँ पे, ठीक है। मतलब ये एक ही रोड पे ये लोग शूट कर रहे हैं मुझे लग रहा है। चलिए अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे John Abraham Abhishek Bachchan और Uday Chopra से पहले आ जाते हैं, तो ऑब्वियसली उनको पहले भाग के जाना चाहिए, लेकिन स्क्रिप्ट के हिसाब से पता नहीं कैसे क्या Abhishek Bachchan उनके आगे से आते हैं। मतलब उन्होंने उस ट्रेलर से बाइक को निकाला, स्टार्ट किया और इनके आगे आ गए, ठीक है। अभी आप देख सकते हो इन दोनों का डिस्टेंस देखिए, Abhishek Bachchan का और Uday Chopra का डिस्टेंस देखिए John Abraham से कितने दूर है, लेकिन फिर भी वो लोग एक दूसरे से कितने सॉफ्टली बात कर रहे हैं। इस वाले सीन के हिसाब से तो इन्होंने दिखाया था कि ये लोग समुद्र के सामने हैं, ठीक है, उनको जोर से बात करना चाहिए। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे Abhishek Bachchan यहाँ पे है और Uday Chopra यहाँ पे है, इतने दूर है, लेकिन अब John Abraham इतने जोर से गाड़ी चला के आ जाते हैं, नीचे जंप कर लेते हैं, जैसे हमने मूवी में देखा था। लेकिन Abhishek Bachchan और Uday Chopra वहां से गाड़ी लगा के, दोनों वहां से गाड़ी लगा के इतने दूर भाग के आ जाते हैं, ठीक है। मतलब ये पहले क्या डिस्टेंस था, अभी क्या डिस्टेंस है। चलिए कोई बात नहीं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद ना आया हो तो आपको पता है आपको क्या करना है।